प्रक्रणपंदर सजीवोनी जीवने क्रियाओ आगणना भागमा अपणे मानव शरीर अने वनस्पती नी वृद्धी दर्म्यान विवीद अवयव तंत्रों कई रिते कारिय करेशे तेनी माहिती लिदे आजे अवयव तंत्रों शे ते एक बिजानी साथे भेगा मडीने कारिय करेशे अने तेथी आ विवीद क्रियाओ क्रम्बद रिते थाई तेने ज अपणे समन्वई कहिए शीए तो समन्वई ना अपणे उदाहरण जोईए तो खोराक उतावड़े खावा थी क्यारेक आपनने अंत्रस लागेशे एटले के उतावड़ती खावाने कारणे खोराक नो जे कौन जेशे ते अन्न नड़ीमा न जता भूल थी स्वास नड़ीमा जाए शे और तेने कारणे आपने सत्तत खासी खाईये शीए के जेने कारणे एजे कौन शे ते स्वास नड़ीमा ती बहार आवे क्यारेक आपने जमता होईए अचनक हातनो अंगुछो अत्वा तो जीब दात नीचे कचलाए जाए के आपनने वेदना थाए शे कारण आपना जीब नीचे अत्वा तो अंगुछामा जे ग्ण्यान तंत्र शे ते मज्या पेशी ए ग्ण्यान तंत्र ने तेनी माहिती पहुचाडवानू कारिय करे शे अने तेरीते आपणे आपणे अंगुछो अत्वातो जीब ने व्यवस्थित वेदना रहीत करवानो प्रयत्ना करिये शिये। सुयोग्य समन्वई होवो अत्यंत आवश्यक्षे। उदाहरं तरीकि उन्नडानी रूत्वुमा आपणे खोराकनू प्रमाण ओछु अने पाणे नू प्रमाण वदू लहीये शिये। जेने कारणे आपणू ताप मांजे शरीरुनू ते जड़वाई शक्के। समन्वई ना उदाहरं जोया। परन्तु वनस्पतिमा चेता तंत्र अत्वातो स्नायू तंत्र होता न थी। वनस्पति कई रिते हलन्चलन करेशे। तेमा खासकरीने कई उत्तेजनानू कई रिते प्रतिसाद मलेशे। ते रिते तेमा आपनने समन्वई जोवा मलेशे। उदाहरं तरीके बाहिय उत्तेजनाने प्रतिसाद आप्पा माटे वनस्पतिना कोईपण भागनू थेलू हलन्चलन एटलेज अनुवर्तन अत्वातो अनुवर्ती हलन्चलन। कोईपण वनस्पतिनी प्रकांड संस्ता प्रकाश उत्तेजनानो प्रतिशाद आपेशे, एकलेके प्रकाश त्रोतनी दिशामा तेनी वृद्धी थाईशे, अही आपेल आकरुतिमा आपणे आ प्रकाश अनुवर्ती प्रतिशाद ध्यानती जोईएशे, आपणे घरना एक कोईपण प्रकारे कुंडू, आलू, अउडू, उन्दू, गम्मे ते रिते राख्यू होई, परन्तु ते माती बीजनू जयारे अंकुरन थाई, तो ये अंकुरित बीजनू जे प्रकांड निर्मान थसे, ते हम्मेशा सूरिय जे बाजू परहसे, ते दिशामाज तेनी वृत्ति पामेशे, तो आने आपने कहिए शिये प्रकाश अनुवर्ती हलन चलन, विविद रसायन ने आपेला प्रतिसाद रूपे, जो वनस्पतिना भागोमा हलन चलन थाई, तो तेने आपने रसायन अनुवर्तन कहिए शिये, उदाहरन तरीके बीजांड नी प्राग नली कानी थती वृत्ति, अहिया पेला उदाहरन मा आपने जो ये, के वनस्पतिना अहिया उपरना टोचना भाग मा स्त्रीके सरग्र उपर जे परागरज आवे शे, ते परागरज आप बिजांद नी दिशा, एटले के निचे नी दिशामा बिजांड तरफ जवा विशिस्ट प्रकार ना रसायन, जे आ बिजांड माती उत्पन थाई शे, ते आ परागरज ने पोता नी तरफ आकर शे शे, और तेने कारणे आ परागरज बिजांद नी दिशामा पोता नू हलंचलन करे शे वनस्पती नी मूल संस्ता, एटले के वनस्पती ना मूल पाणी नी शोध मा जमीन नी नी नीचे नी तरफ जाई शे, तो तेने आपड़े जल अनुवर्ती हलंचलन कहिये शिये बराबर तेवी जरीते हवामा कोई पन लटकतू, कोई एक वेलो होई, तो ते हम्मेशा गुरुत्वा कर्शन ना नियम मुझब जमीन नी तरफ, जमीन ना केंदर नी तरफ, एटले के नीचे नी तरफ जवानों प्रहत्न करे शे तो आवा प्रकार ने अपणे हलंचलन ने अपणे गुरुत्वा कर्शन नी उत्तेजनानों प्रतिसाद कहिये शिये अही आपेल उदाहरण माजोई आपणे आधार अनुवर्ती वृत्ति, अमर वेल जेवा छोड़ से के तेमाती आवा वेला बाहर निकड़े से अत्वा तो दुधीना वेला होई, तो आ वेला ओ जे नी उपर आधार रागता होई, ते प्रकांड नी आजुबाजुमा विटड़ाई शे तो तेवा वृत्तिने आपणे आधार अनुवरुप वृत्ति कहिये शिये वेला ना तंतुओ स्पर्ष सम्वेदी होई शे प्रकांड अहीं जे आपेलू शे, ते प्रकांड न अग्र भागमा संप्रेरक होई शे जेनू नाम ओकजीन शे ते कोशनी लंबाई वधारवामा मदद करे शे तो थोड़नी वृत्धी माटे जीब्रोलीन नामनू संप्रेरक मदद रूप थाई शे साइचो काईनींस एकोश विबाजन मा मदद करे शे ते उप्रांत आपनने विवीद वनस्पत्यों मा विवीद प्रकारना हलन्चलन स्पष्ट थाई शे उदा हरन तरीके अहीं आपेल लज्यामणीनो छोड आ लज्यामणीना छोड ने आपने स्पर्ष करिये तो तेने कारणे तेमा विशिस्ट प्रकारनू अलन्चलन थाई शे तेनी बाजुमा आवेल आ विनस फ्लाइट्रेप विनस फ्लाइट्रेप आ वनस्पतिमा किटकोने फसाववा माटे फूलोनी जेमज देखातो औने फूल जेवीचे सुगंद धरावता एक प्रकारना पाश होई शे जियारे किटक तेना पर आवे त्यारे ते आ पाश जेशे ते एकदम बंद धाईशे औने किटक जेशे ते वच्चे आवी जता ते वनस्पति द्वारा सहलाइटी तेनो खोराक बनी शकेशे कमणनु फूल अत्वातो रजनी गंदानु फूल आ बनने प्रकाश अनुवर्ती हलंचलन धरावे शे कमणनु फूल सवारे उगे तो रजनी गंदानु फूल राते खीले शे બાલ્સમ બાલ્સમ વનસપતિમાં ય્વગ્ય સમયે ફાળ ફૂતેશે અને તેના બી સર્વત્ર પ્રસરે શે मानव शरीर मां जोवा मरतु समन्वै मानव शरीर मां एकट समय विविद क्रियाओ थती रहे शे आ क्रियाओने उत्तम रिते असरदारक रिते समन्वै थवो जरूरे शे ते बे यंत्रणा द्वारा करवामा आवे शे चेता नियंत्रण और रास्यानेक नियंत्रण सो प्रतम आपणे चेता नियंत्रण नी माहिती लईए अही शरीर मा आएक स्तानेती बिजास्ताने आवा संदेशनु वहननु कारिय करनार कोश एटलेज चेता कोश चेता कोश ए मानवीय चेता संस्तानू रचनात्मक औने कार्यात्मक गटक शे। मानव शरिर्मा आज कदमा सवती मोट्टा तेवा चेता कोश नी लंबाई अमुक मिचरो सुधिनी होई शे। चेता कोश मा विद्युत रासाणिक आवेग निर्माण थवानी औने तेनी वहन करवानी क्षमता होई शे। पहला अक्षत अंतुनी छेवत नी टोज पासे विद्युत आवेग चेता कोश ने कारणे केतलाक रसायनों मुक्त करवा माटे उत्तेजित करेशे। आ मुक्त थएल रसायनों बे चेता कोश दर्म्यान आवेला अती सुक्ष्म पोलाण माती एटलेके संपर्क स्थान मा जाई शे। अने तेवोज आवेग आगणना चेता कोश ना सिखातंतुमा ते निर्मान करेशे। आवे रिते आवेगोनु शरीर मा वहन थाई शे। आवेग चेता कोश माती अन्तिम्द स्नायो कोश अत्वातो गरंती तरफ पहुचालवा मा मददरूप बने शे। अही आकरूतिमा रसायनों होई शे के जे चेता कोश ना विद्युत वहन माते मददरूप बने शे। चेता संस्ताना प्रकार कारिय अनुसार अपने चेता संस्ताना त्रोण जुथमा वर्गी करण करी शक्किये। नंबर एक सम्वेदी चेता कोश सम्वेदी चेता कोश ए आवेगोनु वहन मगज अने करोण रज्जु तरफ करेशे। प्रेरक चेता कोश प्रेरक चोता कोश ए आवेगेनु वहन ज्ञ्यानेंद्रियो माती मगज अने करोड रज्जु माती स्नायू अत्वातो ग्रंती जेवा प्रेरक अवयवो तवरः करेशे। जारे सहयोगी चेता कोश ए चेता संस्तानू एकत्री करणनू संकलात्मक कारिय करेशे। मानविय चेता तंत्र ना त्रण भाग नीचे प्रमालेशे। नंबर एक मध्यवर्ती चेता तंत्र जेने आपणे C,N,S एटले के सेंट्रल नर्वस सिस्टम कहिये शिये जे मगज अने करोड रज्जु द्वारा थाये शे। परिगीय चेता तंत्र जेने आपणे P,N,S कहिये शिये ते खासकरीने करोड रज्जु द्वारा थाये शे। अने स्वायत चेता तंत्र ओट्रनोम नर्वस सिस्टम। चेता तंत्र, आपणे जोईए के सेंट्रल नर्वस सिस्टम् एटले के मद्यवर्ती चेता तंत्र आ मगज मांती निकर्टी चेता ने आपणे मस्तिष्कْ चेता कहिये शिये । ते छाती औने पेटना भाग सुधीज होई शे, मस्तिश्क चेता नी बार जोडी होई शे, करोण रज्जु एटले के आ पैरिफेर्वल नर्वस सिस्टम नी अंदर चेता तंत्र नी 31 जोडीयो होई शे, करोण रज्जु माती निकडती चेता ने करोण रज्जु चेता कहे ते हात, पग औने त्वच्या जेवा भागोवनी साते जोडायेली होई शे, करोण रज्जु चेता नी 31 जोडी होई शे, मध्यवर्ती चेता संस्ता ए मगज औने करोण रज्जु थी बनेली होई शे, मगज ए चेता संस्तानों मुख्य औने नियंत्रन करनारों भाग होव आवरणों आवयला होय शे जैने आपने मस्तिषक आवरण कहिए शिये मगजमा विविद भागनू पोलान होये शे आपनें मस्तिषक पोलान कहिए शीए अने करोड रुझ्जू माती आलामबा पोलाननी मध्यवर्ती नड़ी कहि से मस्तिश्क पोलाण, मध्यवर्ति नड़ी औने मस्तिश्क आवरणना पोलाणमा मस्तिश्क जड अहीं आ भागमा आवेलू होई से आ मस्तिश्क जड चेता तंत्रने पोशन पुरू पाड़े से तेमज यांत्रिक आगातती तेनू सवरक्षन करे से आ मोटू मगज आपड़ा मगज न सवती मोटो भाग होवाने कारणे तेने आपणे मोटू मगज कहिये शिये औने ते बे गोडार्धनू बनेलू होई से मज्यातन्तू औने चेता मार्ग द्वारा एक मिजानी साते ते जोडाएला होई से मोटा मगज न बहार नो प्रुष्ट भाग अनियमित आकार अने वलई अने खाचाओ नी एटलेके गडियो थी बनेलो होई चे जेने आपड़े समवलन कहिये शी मोटा मगज ना प्रुष्ट भाग नो क्षेत्रफड वधू होई से अने तेथी त्यां चेता कोश माटे भरपूर जग्या मोडे से नानू मगज आ मगज ना नानो भाग खोप्रीना पाचणना भागमा अने मोटा मगज नी निचेना भागमा अवेलो होई से आनो पुरुष्ट भाग वलया कारने लिदे उच्या नीच्या खाडा टेकरा जेवो जणाये शे लंब मजज आ मगज नी सवती छेल्लो अत्वातो पुछडी तरफ नो भाग होई तेनी सवरचना लगबग 3 मिलीमिटर लंबी होई शे अने तेनी उपर नी बाजुए त्रिकोन आकरुती उभारेली होई तेवी सवरचना होई शे जेने आपणे पिरामिड कहिये शे तेनी पाचल नो भाग एटले के अहीनो नीचेनो आगण जता तेनो रुपांतर करोण रज्जुमा थाये शे मानव मगजना बे भाग आपणे जोईये तो डाबी बाजु औने जमणी बाजु डाबी बाजु नो भाग जेशे ते जमणा भाग ने नियंत्रण करेशे ज्यारे जमणी बाजु नो भाग डाबी भाग ना शरीर ने नियंत्रित करेशे ते उप्रांत मगजनी डाबी बाजुनों भाग जेशे ते आपणा संभाश लखान तरक संघत विचार वगेरेने नियंतरन करेशे ज्यारे जम्णी बाजुनों भाग जे शे ते आपणी कला अने संगीत तेमज नव निर्मान जे भाग होई अत्वा तो आपणा प्रतिभात्मक विचार नो ए विकास तरवा माटे मदद रूप बने शे करोण रज्जु आ मध्यवर्ती चेता तंत्र नो एक महत्वनो भाग जे जे करोण स्तम्भमा स्थीर शे अहीं केटलीक जग्याए ते जाडो अने आगण जता ते पातलो थत्तो होई तेमा पणने जानाया शे मगज ना भाग अने तेना कारिय बट्टू मगज ए अईचिक हलन चलन पर नियंत्रन करेशे तेमाज मननी एकाग्रता आयोजन निरनेक्षमता स्मरनक्षमता बुद्धी मत्ता वगेरेमा मदद करेशे नानू मगज एचिक हलन चलन मां सुसुत्रता जानेशे तेमाज शरिरनु सम्तोलन जालबवू नु कारिय करेशे एटले के आपणा जैरे आपणे चालता है त्यारे डाबोपग आगड होई तो तेनी साते जमढ़ो हाथा allows आगड़ होई तेनी कारणे आपणा शरिरनु सम तोलन इटले के बैलेंस जड़वाई रहेशें लंब मज्जा रदैना धपकारा रक्त प्रवाह स्वाचो स्वास छीक आववी उद्रस आववी वगेरेने नियंत्रण करवानू कारिय लंब मज्जा करेशें करवर रज्जू त्वचा, कान वगेरे सम्वेदंशिल अवयवो माथी मजज तरफ आवेगोने वहन करवू मजज तीस नायू और ग्रंती तरफ आवेगोनू वहन करवू और प्रतिक्षिप्त करिया ना समन्वाई केंद्र तरीके कारिय करवू तो प्रतिक्षिप्त क्रिया एटलेशू तेनी आपने माहिती लईए एकादा कारियमा ज्यारे मगज रुकायलू होई त्यारे तेवी विशिष्ट परिस्थितिमा क्षण ना अमुक्स भागनी अंदरज जे निर्णै लेवानो होई ते निर्णै मगज द्वारा न लेता करोल रज्जू द्वारा थाई तेने आपने प्रतिक्षिप्त क्रिया कहिए शिए परियावरण मा एकाद घतनाने आपेलो त्वरित प्रतिसाद एटलेश प्रतिक्षिप्त क्रिया एटले के आ घटना कोईपण जातनों विचार न करता तेनी प्रतिक्रिया आपणे तरतने तरत ज आपपानी होई उदा हरण तरीके रोड क्रोस करता है औने जोर थी पाचर थी कोई गाड़े नू होन आवे औने आपणे एक सेकेंड माटे उभारे जही आ क्रिया आपणी प्रतिक्षुप्त क्रिया शे परन्तु त्यार पची आपणे आगढ के पाचडनी तरफ जवानी जे दोडा दोड करिये ते मगज द्वारा करेली दोडा दोड से બराबर એવिज रिते વોએક વस्तુને આपણે હाथ લगाडਹे नहीं आपणने गरम लाहत, चटको लाहता अपने हाथ उपाडी लेए तो एहाथ तरत खषणिक आवेग नी अंदर उपाडी लेवा निजे क्रिया खें प्रतिक्षिप्त क्रिया खें परन्तु त्यार पची ए हाथ ने आपणे थंडा पाणे नी अंदर बोड़गो अत्वा तो चालू नड़ना पाणे नी निचे राखवो ए मगज द्वारा करेली किरिया शे। आ ग्रंतियो पासे तेमना स्त्रावनो संग्रह करवा माटे अत्वातो स्त्रावोनों वहन करवा माटे कोईपल प्रकार्नियों वहीनियों होती नती ते ते तैयार थत्ताने सातेज सिधी लोईना प्रवाहमा भड़ी जाये शे। शरीर नी विविद क्रियावनों नियंत्रण अने एकत्रेती करण करवानों कारिय आ बन्ने तंत्रों एक मेक नी सहाय ताथी पूर्ण करे शे। चेता तंत्र अने राजसायनिक तंत्र वच्चेनों लाक्षनिक तफावत एशे के चेता आवेक जड़पी होईशे परन्तु टूक समय माटेज होईशे। जारे संप्रे रको एटलेके राजसायनिक नियंत्रण निकरिया खुबज दिमी परन्तु लांबा गाडा सुधी असरकारक होईशे। मानव शरीर मां अंतह स्त्रावी ग्रंतियों अलग-अलग स्थाने आवेली होईशे। आकरुतीमा आपने जोईए तुरुतिय नेत्र अने पिउशी का ग्रंति जे आपणा मगजनी निचे आवेली होईशे। तेने कारणे हाडकानी वृद्धी ऐड़िनेल ग्रंतियों नो वेग वद्वो, थायरोड ग्रंतिनो स्त्रावने वेग आपवो वगेरे कारिय करये शे। अही आवेल आजे शे ते थायरोइड औने पराइरोइड ग्रंति आपणा गड़ा पसे आवेली होईशे। आ ग्रंती माथे निकलता स्त्रावने कारणे शरीर ने व्रुद्धी औने चयापचेई नी क्रिया नियंत्रण थाई से, केल्शियम ना चयापचेई नू अने लोहीमा केल्शियम ना नियंत्रण करवानू कारिय पन आ थायरोईड औने पेरा थायरोड ग्रंती द्वरा थाई स्वादू पिंड जे आपड़ा पाचन तंत्रानी पासे आवेली ग्रंथी शे एतले के जठरनी आजुबाजुमा आवेल ग्रंथी शे तेमाती जरता स्त्रावने कारणे यक्रुतने ग्लाइकोजननु ग्लुकोजमा रुपांतर करवामा मददरूप थाई शे इंसुलिन अन ग्लुकागोनन स्तर परपण तेनों नियंत्रन थाई शे एड्रिनिल जे ग्रंथी चे ते आपड़ा मुत्र पिंड नी उपपर आवेली होई शे कटो कटीना तेमाज भावनाशिल प्रसंगोना वर्तन मा ते नियंत्रन करे शे अंडाशै एटले के ओवरी मा घरभाशै नी आजुबाजुमा आवेले ग्रंतीने कारणे इस्त्रोजेन अने प्रजेस्टोरन नामनू स्त्राव जेशे ते जरेशे जेने कारणे अंडाशैन माती रहेलू बीज परिपकव थाई शे